कूड़े कचरे भरे पड़े हैं, इतना सांड गोरू सब इतना खेतवा चर जाता, ई सब कहत है पाँच किलो राशन।
हम्म।
अब महिलान जौन बा उ सब लाठी डंडा लेकर एकदम तैयार रही।
हम्म। हम्म।
हाँ, बहुत ज्यादा धांधली होता। महापौर चुनाव में धांधली भइल, चंडीगढ़ वाले चुनाव में धांधली भइल।
हम्म।
तो ई सरकार आपको राशन देगी लेकिन शासन नहीं देगी, ई सरकार आपको राशन देगी लेकिन शासक नहीं बनाएगी।
नमस्कार, आप देखा तानी BHOJPURI NEWS TIME गोरखपुर में मौजूद बा। बहुत अ, नजदीक बा 2024 और 2024 में सब पार्टी तो अपन रणनीति बनौते बड़ी खासा। अब उत्तर प्रदेश में 80 सीट बा लोकसभा के और akhilesh yadav बड़ा दांव चलता है काजल निषाद के गोरखपुर से उतार के। गोरखपुर, वो गोरखपुर जहां से मुख्यमंत्री yogiadityanath चुन के जालन और यहाँ पे उनकर सांसद एक कलाकार जेके कहल जाला स्टार सांसद रविकिशन यहाँ से चुनाव जीतल रहलन, लेकिन वही पत्ता खोलत समाजवादीपार्टी एक स्टार कलाकार के एक प्रखर नेत्री काजल निषाद के फाइट के लिए गोरखपुर से टिकट दे देले। बात आवल जा जानल जा। काजल निषाद, स्वागत बा BHOJPURI NEWS TIME पे। कहा गोरखपुर में गोरखपुर मानल जाता कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के गढ़ है और यहाँ पे एक ऐसा कलाकार दिन रात हर हर महादेव के नारा लगा के जनता के बीच, तो कैसे फाइट हुई? अब समाजवादीपार्टी आप पे बड़ा भरोसा के लिए बा, akhilesh yadav 80 सीटन में से आपके एक चुनले बाड़न और वो खासा गोरखपुर। ऐसा लगा।
BHOJPURI NEWS के हम प्रणाम करत हई, रउआ लोगन सबके प्रणाम और सादर प्रणाम और धन्यवाद करत हई। बहुत अच्छा लगा था, हमार जनता हमार साथ है बा। काहे के महापौर चुनाव में काहे के महापौर चुनाव में जोन धांधली भइल रहे हमरे साथे, ओकर बदला लेवे खातिर हमार लउआ जनता पूरा साथे बा।
जी।
अब महिलान जोन बा उ सब लाठी डंडा लेकर एकदम तैयार रही।
हम्म। हम्म।
हाँ, बहुत ज्यादा धांधली होता। महापौर चुनाव में धांधली भइल, चंडीगढ़ वाले चुनाव में धांधली भइल।
हम्म।
तो का चाहत हवे योगी जी, मोदी जी, यहाँ जो न- तानाशाही चलता, यहाँ कोनो राजा का राज बा का?
हम्म। हम्म। जी।
ई तो जनता के लोकतंत्र बा ना। तब ई लोकतंत्र में संविधान वाला आ, लोकतांत्रिक ई देश बा तो संविधान न चली, नियम कानून चली, निष्पक्ष चुनाव चली नु कि धांधली वाला चुनाव चली।
जी, जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
ई आ, जोन चुनाव बा महापौर वाला हमार भइल रहे, ओकर बदला लेवे खातिर जनता एकदम तैयार बाड़े।
हम्म। जब मन बना लेले आप आंदोलन के लेनी जीडीओडी के तमाम मामला में अ, महिलन के साथ दे लेनी, तो का लगत आपकी बेरी भी वो महिला जेकर आप सहयोग कर लेनी वो सब खुल के आपका समर्थन करता?
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। देखी गोपलापुर के जौन समस्या रहे, सार्वजनिक ताल रहे, दबंग गुंडा कुछ जौन बाड़े सब उ अ, अ, कब्जा करे खातिर पूरा मतलब निर्माण निर्माण सब शुरू हो गए रहे।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन वहाँ के जौन सार्वजनिक लोग बाड़न सब उ कहत रहले सब कि अ, हमन के ई सार्वजनिक ताल बा तो कुछ मनो विद्यालय बन जा, यहाँ कुछ बेटी के शादी खातिर कोनो मतलब हॉल जैसा कुछ बन जा, आ कोनो ना तो गार्डन बन जा लइकन के खेले खातिर, मनो पार्क बन जा।
हम्म। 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 जी, जी। हम्म।
तो उ सब अ, जो दबंग वाले सब भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से कोई मेल खा रहे होंगे, वो सब अपना लगा दिए अ, पाटी पटरा और निर्माण कार्य एकदम शुरू हो गए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो वहाँ की जनता ने मुझे बुलाया, मैं वहाँ गई, सबकी लड़ाई लड़ी और निर्माण कार्य एकदम रोकले बा और दो लाख के पेनल्टी लग गई उन पर।
हम्म।
दूसर बात, खोराबार वाला मामला रहे, 600 घर रहे, वहाँ बुलडोजर पहुँच गए बाबा के, ठीक है ना, वहाँ हमहू पहुँच गए नहीं और जनता ने मुझे बुलाया और मैंने वो बुलडोजर रोकने का काम किया।
जी। जी, जी, जी।
सब अधिकारी को जो है ना वापस जाना पड़ा सभी को और 600 घर बच गए। जबकि जब योगी जी सांसद जब रहे थे यहाँ से, वो कहले बा रहलन कि आ, नहीं केहू घर केहू घर ना टूटी और कुछ ना हो, कोनो बुलडोजर ना चली।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जैसे ही आदरणीय मुख्यमंत्री जी मुख्यमंत्री जी जब बन गए तो सभी के यहाँ बुलडोजर पहुंचा देने का काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तो बात बतिया गलत बा ना, ये तो गलत बतिया बा।
जी, जी, जी।
तो इसीलिए मैं जनता की लड़ाई हमेशा लड़ने का काम, ये नहीं जीडीए वाला मामला भी था, वहाँ पर भी देखिए बुलडोजर चल रहा था, वहाँ का भी अ, मैं लड़ाई लड़ने का काम करती हूँ।
हम्म।
जहाँ कोई भी दुख तकलीफ में होता है या सरकार से प्रताड़ित हो रहा है, वहाँ मैं पहुँचने का काम करती हूँ।
हम्म।
मैं अपनी जनता का लड़ाई लड़ती हूँ। क्यों काहे कि ई कोनो हमार व्यक्तिगत चुनाव ना बा, ई चुनाव व्यक्तिगत हमार चुनाव ना बा, smajvadiparty के भी व्यक्तिगत चुनाव ना बा।
जी। हम्म।
ई चुनाव सिर्फ जनता का चुनाव है, जनता का मुद्दा का चुनाव बा।
हम्म।
महंगाई चरम सीमा पर बा, बेरोजगारी बा, केहू के नौकरी ना मिलल बा।
हम्म। हम्म।
मोदी जी कहले रहलन एक साल में दू करोड़ रोजगार मिली, एक साल में दू करोड़ नौकरियां मिली, कहाँ नौकरियां बा?
हम्म। हम्म। हम्म।
केहू पकौड़ा तली, पढ़ाई लिखाई कर के गरीब जौन माँ बाप रहलन सब नून रोटी खा के लइकन के पढ़ावे ले सब और पढ़ा के सोचेला कि चलो हम लोग के घर परिवार का पटीदार के नाम रोशन होई, लेकिन केहू पकौड़ा तली, यहाँ कहाँ रोजगार बा?
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ केहू के नौकरियां मिलल मोदी जी के दस साल के सरकार में, योगी जी के सात साल के सरकार में ना मिलल बा।
हम्म। हम्म।
बहुत बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं। जब मैं महापौर के चुनाव लड़ रही थी, गंदी नालियां अभी आज भी देखोगे तो नालियां भरी पड़ी है, कूड़े कचरे भरे पड़े हैं, इतना सांड गोरू सब इतना खेतवा चर जाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब कहता है पाँच किलो राशन, ये सरकार आपको राशन देगी लेकिन शासन नहीं देगी, ये सरकार आपको राशन देगी लेकिन शासक नहीं बनाएगी, हुक्मरान नहीं बनाएगी। यहाँ पाँच किलो राशन का बात हो रहा है, कई कई पैंतीस सांड जो है खेतों में हले रहते हैं, गलन वाला ठंड बा।
हम्म। हम्म।
आज ना सूरज देवता जो है वो प्रकट हुए हैं कि कितने दिनों से गलन ठंड बा, किसान अपनी खेतों की रखवाली करने के लिए बेचारे मजबूर हो गए हैं और ये रास ये सरकार जो है इनकी नींद उड़ी नहीं रही है, इनको सब चकाचक दिख रहा है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म,
तो ये सरकार के खिलाफ जनता खड़ी है, मैं जनता के साथ।
हम्म। आखिरी सवाल के अ, आप एक फिल्म लाइन से जुड़ल रहनी, टीवी से आप काफी गहरा जुड़ाव रहे और एक पहचान आप एक प्रखर नेत्री के तौर पे बनावत हैं आप। अ, दूसरी बात की आप एक रचनात्मक महिला हैं, तो कैसे तालमेल बना? दूसरी बात की लगातार आप कार्यक्रम में बनल बानी, आपके पाँव में फ्रैक्चर के बाद भी, तो आप एक ये सब के कैसे समय दे पावत हैं या कितना मेहनत करे के पड़ल, थोड़ा बताइए।
देखिए, हिम्मत जो है मुझे मेरी जनता से मिलती है। हाँ, ये सही बात बा कि मैं काजल निषाद हूँ, नेत्री, अभिनेत्री, कवित्री, एक सोशल एक्टिविस्ट यानी कि समाज सेवी, एक चित्रकार यानी एक पेंटर, एक क्रिएटर, एक घर चलाने वाली गृहिणी हूँ, पूर्व महापौर प्रत्याशी, पूर्व विधानसभा प्रत्याशी हूँ और अभी की लोकसभा प्रत्याशी हूँ। ये सारी उपलब्धियाँ हैं, ये सारी जो है अ, मेरे गुण हैं। लेकिन इसके बावजूद अगर आप कह रहे हैं कि अ, ये चोट लगल बा, फ्रैक्चर बा, तब वो चलत है।
हाँ,
अरे मैं चलने के लिए ही जानी जाती हूँ, मैं अपनी जनता के मुद्दों को उठाने के लिए, आवाज़ उठाने के लिए ही जानी जाती हूँ।
तो कुछ दिन तो मैं लाठी से चली, जब गोड़वा में सूज गइल, अ, सूजन भइल बा तो व्हीलचेयर खरीद लेहले हई।
हम्म। हम्म।
केहू हमें ना रोक सकीला। ई चोटवा, ई गोड़वा, ई फ्रैक्चर, ये सब कुछ मुझे कुछ कुछ नहीं।
हम्म। यानी आखिरी सांस तक जनता के बीच।
यस यस, मेरे खून का एक एक कतरा मेरी जनता को काम आने वाला है, क्योंकि मैं जनता के मुद्दों पर चुनाव लड़ती हूँ। काजल निषाद का व्यक्तिगत चुनाव है ही नहीं। क्यों? क्योंकि जितना सांसद मंत्री जो बना के बैठे हैं ना, उतना मैं छोड़ कर आ गई हूँ।
जी।
तो किस चीज की मुझे दिक्कत थी, किस चीज की मुझे तकलीफ थी? लेविश लाइफ अगर कोई छोड़कर जनता के बीच में जा रहा है तो क्या पाने जा रहा है? वो सिर्फ ये उनका प्यार आशीर्वाद पाने जा रहा है कि हमें जब हम दुनिया से विदा हो जाए तो हमें भी याद रखा जाए कि हम जनता की लड़ाई लड़ते थे, बस इतने के लिए।
जी।
और ये इतिहास में हमारा नाम हो, आने वाली पीढ़ियां याद करे कि कोई काजल निषाद थी जो सुख सुविधा छोड़कर जनता के बीच में जाती थी। इतने के लिए मैं अपनी जनता के बीच में चलती हूँ।
मजबूत इरादा कि इस बार लोकसभा सीट निकल जाए गोरखपुर।
बिल्कुल निकल जाएगी, क्योंकि ये जनता का चुनाव है। महिलाएं मेरे साथ ज़्यादा से ज़्यादा खड़ी है। महिलाओं को ये भी दिक्कत है कि इस तरह से काजल निषाद मेहनत करती है, लगातार संघर्ष कर रही है जनता के बीच, जब उनके साथ धांधली हो रहा है तो दूसरी कोई महिला उठ नहीं पाएगी। काजल निषाद प्रेरणा है महिलाओं की कि देखिए हिम्मत देती।
जी।
कितनी बच्चियां मुझे रो रो के कहती है दीदी हम आप ही की तरह बनना चाहते हैं, कितना संघर्ष करती है। तो जब काजल को दबाया जा रहा है तो महिलाओं में आक्रोश है कि दूसरी बार तो फिर कोई महिला उठ ही नहीं पाएगी।
जी।
जब काजल निषाद के साथ ये लोग धांधली करते हैं तो फिर जो और गरीब गुरबा है बेचारे, उनका तो क्या ही होता होगा, है ना, वो कैसे लड़ पाएगा।
हम्म।
और दूसरी बात, कोई बार बार कितना लड़ पाएगा? ये धांधली ही करेंगे, तानाशाही वाला, अ, रवैया अपनाएंगे तो लोकतांत्रिक देश है भाई, ये, ये जनता का यहाँ राज है।
जी।
जनता द्वारा सरकार चुनी जाती है, जनता के लिए सरकार चुनी जाती है। जनता के लिए, अ, ऊपर गुलाम, अ, उनको गुलाम बनाने के लिए, तानाशाही के लिए सरकार नहीं चुनी जाती है। जनता को ये तानाशाह नहीं चाहिए, क्योंकि हम आज़ाद देश में हैं, हम आज़ाद देश में गुलाम नहीं बनना चाहते।
जी बिल्कुल। काजल निषाद एक जुझारू तेवर के महिला नेत्री और गोरखपुर से लोकसभा सीट पे अपन दावेदारी उतार दिले बड़ी महिला लोग बड़ा इन्हें, अ, मतलब प्रभावित, तमाम महिला इनसे प्रभावित रहेली और आकर्षण के केंद्र बिंदु भी रहेली। और smajvadiparty का ई चेहरा अब देखे के हुई 2024 में का गुल खिलाई, वक्त बताई। कैमरा पर्सन मनोज संग शंभू शरण, देखत रही BHOJPURI NEWS TIME।